हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज आप सभी का ऑडिट का पेपर हो गया एंड बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिला होगा आप सभी को, मुझे पता है। तो फटाफट से मैं आपका ऑडिट पेपर का रिव्यू ले लेता हूँ। जैसा कि मैंने जिस बच्चे ने ऑडिट स्ट्रेटेजी देखी होगी मेरी, मोस्टली वहीं से क्वेश्चन पूछा गया। मैंने बोला था कि प्रोफेशनल एथिक्स आएगा, वो आया ही। मैंने पी एस यू चैप्टर बोला था, वो भी आया। मैंने कुछ ऐसे सजेस्ट करे थे कि वहीं से पेपर आएगा, वही क्वेश्चन वो कवर ज़रूर कर लेना। एस ए फाइव फोर्टी आया, एस ए सिक्स हंड्रेड टेन आया, सेवन हंड्रेड फाइव मैंने एस ए सेवन हंड्रेड की सीरीज़ बोली थी तो उसमें एस ए सेवन हंड्रेड फाइव आया। एस क्यू सी वन का मैंने कहा था कि कंपलसरी क्वेश्चन में आ, आएगा, वो भी आ गया। एंड ऑडिट कमेटी आया। Bank audit and automated environment का तो मैंने वीडियो डाली थी यूट्यूब पर, जिसने देखी होगी उसको बहुत हेल्प हुई होगी। एंड टैक्स ऑडिट का मुझसे एक बच्चे ने ऑडिट स्ट्रेटेजी की वीडियो में पूछा था कमेंट बॉक्स में कि मैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्लॉजेस कर लूँ, तो मैंने क्लॉज ट्वेंटी नाइन भी उसमें सजेस्ट करा था, तो वो भी आया। तो मोस्टली पेपर जो है आपका वहीं से आया जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई थी। एंड एमसीक्यू पार्ट आपको पता होगा आपने कैसा करा है, सब अच्छा ही हुआ होगा। एंड मैंने मुझे जो पता चला है कि वो इजी था, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं पूछे गए थे एमसीक्यू पार्ट में। तो अब आपका ऑडिट का पेपर बहुत अच्छा लेवल का ही हुआ हो, हुआ होगा। एंड अगर फिर भी कहें तो थोड़े न्यू क्वेश्चंस भी फ्रेम हुए थे, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही पेपर उठकर आ गया हो, कॉपी पेस्ट हुआ हो। तो हम इस पेपर को थोड़ा एवरेज लेवल का ही कह सकते हैं कि एवरेज लेवल का पेपर था। एस एफ एम पेपर का मैंने आपका रिव्यू नहीं लिया था, मैं वो भी रिव्यू ले लेता हूँ। एंड Law paper के बारे में भी मुझे आपको कुछ बताना है, वो भी सुन लेना। एस एफ एम पेपर का जो रिव्यू है, थोड़ा सा lenghthy पेपर आया था। प्रैक्टिकल पेपर होता है हमेशा lenghthy आता ही आता है, ये हर अटेम्प्ट में देखा गया है। हाँ, इजी कैटेगरी का था। मैंने अपनी जो एस एफ एम की स्ट्रैटेजी वीडियो डाली थी उसमें कहा था मई ट्वेंटी टू का पेपर ज़रूर करना, क्योंकि उसमें राइटिंग प्रैक्टिस भी जाती है एंड क्वेश्चंस भी आपको थोड़े अच्छे लेवल के मिलेंगे। बोनस टिप मैंने दी थी, जिसने करा होगा उसको ज़रूर हेल्प हुई होगी। प्लस मैंने और एस एफ एम स्ट्रैटेजी में ये भी कहा था कि प्रैक्टिकल पोर्शंस कहाँ से आएगा एंड थ्योरी पोर्शन कहाँ से आएगा, और वहीं से ही मोस्टली क्वेश्चंस पूछे गए। प्रैक्टिकल पोर्शन में mergers, corporate valuation, forex, derivatives, portfolio and security valuation. मैंने कहा था ये ये ज़रूर करके जाना प्रैक्टिकल पोर्शन में, वहीं से क्वेश्चन भी आए प्रैक्टिकल्स। थ्योरी मैंने बोला था चैप्टर वन ज़रूर करना है, सिक्योरिटाइजेशन बोला था ज़रूर करना है, I R R M बोला था वो भी करना है, एंड स्टार्टअप फाइनेंस भी बोला था वो भी करना है। तो स्टार्टअप फाइनेंस के तो दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
तो आपका जो है, जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई थी वहीं से क्वेश्चंस आए हैं, पूछे गए हैं। तो जिन्होंने वो वीडियो देखी होगी बहुत हेल्प हुई होगी उन सब बच्चों को। तो अब आपका जो लॉ के बारे में मुझे बताना है, लास्ट पेपर जो है ग्रुप वन का, तो उसके लिए ये है कि थोड़ा पेपर लेंदी आने वाला है वो, क्योंकि क्या होता है आईसीआई जो है तीन तीन मार्क्स के भी क्वेश्चंस पूछता है उसके अंदर। तो उससे क्या होता है थोड़ा टाइम लगता है, क्वेश्चन पढ़ोगे समझोगे फिर उसे लिखोगे, तो क्या होता है लेंदी हो जाता है इस चक्कर में पेपर। जितने कम कम मार्क्स के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगता ही लगता है। तो आपको उसकी तैयारी अच्छे से करनी है। यहाँ तक अच्छा हुआ है आपका, आगे भी बहुत बढ़िया होगा। अब आपको अगर मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो do like this video and do share with your friends, और सब्सक्राइब भी कर दो मेरे चैनल को प्लीज़। एंड अगर आपको ये थोड़ी सी मोटिवेशन कम लग रही हो ना, तो मेरा Rap song ज़रूर सुन लेना, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा एंड साथ में ये वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी आपको। तो all the Best, बाय।